हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। सो फ्रेंड्स, फाइनली आईबीपीएस ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है क्लर्क के लिए। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हो ये ऑफिशियल वेबसाइट है आईबीपीएस का। और दोस्तों आपको जाना है लेटेस्ट नोटिफिकेशन में इसको डाउनलोड करने के लिए। तो दोस्तों इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके हम लोग देख लेंगे क्या वैकेंसी है, कितने बैंक पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कितने वैकेंसीज है स्टेट वाइज। और उसके साथ साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, टोटल फी कितना लगेगा सारे कैटेगरीज में। और दोस्तों डिटेल नोटिफिकेशन को हम लोग देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेते हैं। नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने के लिए दोस्तों आपको इसका जो लेटेस्ट देख रहे हो आप यहाँ देखिए दोस्तों जा रहा है click here to view advertisement. तो फ्रेंड इसको आपको डाउनलोड कर लेना है क्लिक करके। तो चलिए फ्रेंड इसको क्लिक करके डाउनलोड करके देख लेते हैं क्या पूरा डिटेल नोटिफिकेशन में है। सो फ्रेंड्स आप लोग देख रहे हो स्क्रीन पर ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन IBPS Clerk 2020-21 का संस्करण। और दोस्तों यहाँ देख सकते हो ये आपका कल का डेट में आईबीपीएस ने जारी कर दिया अपनी ऑफिशियल वेबसाइट में। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों कौन कौन से बैंक पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो सबसे पहले आता है दोस्तों बैंक ऑफ बड़ौदा, उसके बाद Canara bank, overseas bank, UCO bank, bank of India, central bank of India, Punjab national bank, union bank of India, bank of Maharashtra, Indian bank, Punjab and Sind bank. तो इतने सारे बैंक दोस्तों ये साल पार्टिसिपेट करेंगे, यानी इन सारे बैंक में वैकेंसीज है। अब दोस्तों बात करते हैं टेंटेटिव डेट्स की। तो दोस्तों सबसे पहले आता है आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का डेट और उसके बाद फॉर्म कंप्लीट करने का और एडिट मॉडिफिकेशन का डेट। तो वो दोस्तों आपका है 2 सितंबर से लेकर 23 सितंबर, यानी दोस्तों 21 दिन का टाइम आपके पास है। इस अंतराल में आपको फॉर्म और एडिट और जो भी आपको करना है, पैसा देना है, तो सारा कुछ दोस्तों इस डेट में आपको कर देना है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आता है सब payment of application fee, intimation charges. तो ये भी दोस्तों सेम ही है, मैंने ऑलरेडी बता चुका है। तो 2 से लेकर 23 सितंबर के पास आपके पास समय है। और उसके बाद दोस्तों आपका download of call letter pre exam. So friends pre exam के लिए आपका है 17/11, यानी 17 नवंबर के बाद से आप डाउनलोड कर सकते हो प्री एग्जाम। और उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए डॉट मार्क भी दिया गया है, तो उसका क्या मीनिंग है मैं आपको बता दूंगा आगे। अब आगे चलते हैं दोस्तों conduct of pre exam training. तो फ्रेंड प्री एग्जाम जानते हो ऑलरेडी किसके लिए होता है, तो एस टी एस सी या PWD वालों के लिए होता है। तो ये आपका 23/11 से लेकर 28/11 के बीच में हो सकता है। और उसके बाद दोस्तों download of call letter of online examination preliminary, तो एक 18/11/2020। सो फ्रेंड इस डेट में आप अपना कॉल लेटर डाउनलोड कर सकते हो प्री एग्जाम के लिए। और उसके बाद आपका प्री एग्जाम का डेट आप देख सकते हो, टोटल यहाँ 3 डेट दर्शाया गया है। तो 5/12, उसके बाद 12/12 और 13/12, तो 3 डेट्स में आपके एग्जाम हो सकते हैं। उसके बाद इसका रिजल्ट कब होगा, तो 31/12 यानी 31 दिसंबर को आपका रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद download of call letter of online main examination. तो फ्रेंड मेन एग्जामिनेशन का कॉल लेटर आपको डाउनलोड कर सकते हो तो 12 जनवरी को। उसके बाद दोस्तों आपका जो एग्जामिनेशन होगा मेंस वो कब होगा, तो 24 जनवरी को। और उसके बाद प्रोविजनल अलॉटमेंट आपका एक चार एक अप्रैल 2021 को आपका अलॉटमेंट का लिस्ट आ जाएगा।
अब फ्रेंड्स बात करते हैं इस डॉट की, तो इस डॉट का यहाँ मतलब आप देख सकते हो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, तो in case it is possible and safe to hold PET. So friends यहाँ ये लिखा हुआ है कि अगर पॉसिबल हो, यानी जैसे आप लोगों को पता है कि पूरे दुनिया में दोस्तों अभी कोविड नाइन्टीन का महामारी चल रहा है, जिसके चलते बहुत सारे एग्ज़ाम कैंसिल हो चुके हैं ऑलरेडी, और बहुत सारे एग्ज़ाम और बहुत सारे ऐसी प्रक्रिया है जिसको रोकी जा चुकी है। सो फ्रेंड्स यहाँ पर ये ले, अगर आप पूरा पूरी सेफ्टी मेजर या फिर कुछ मामले घटे सेफ हुआ, अगर आईबीपीएस देखेगी कंडक्ट करना सेफ है तभी दोस्तों आपका पीईटी एग्जाम होगा, अन्यथा आपका पीईटी एग्जाम पोस्टपोन भी हो सकता है आगे के डेट में। तो दोस्तों इस चीज़ का आईबीपीएस ने ऑलरेडी पूरा पूरी यहाँ मेंशन कर दिया ताकि आप लोग आगे जाके घबराइए नहीं, क्योंकि दोस्तों कभी हो सकता है कि मान लीजिए इस डेट में आपका कॉल लेटर नहीं है, डाउनलोड नहीं है, तो आप लोग क्या है कि आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हो। सो फ्रेंड्स परेशानी होने के बाद तो यहाँ क्लियरली मेंशन कर दिया इस चीज़ का। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब आगे दोस्तों आता है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो फ्रेंड्स आप लोग ऑलरेडी पता है यहाँ सिर्फ आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए, कैसा भी ग्रेजुएशन, यानी आपका B E, B Tech, B A, B com, B S C, कैसा भी ग्रेजुएशन आपका हो तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं एज की। तो फ्रेंड जो ऑन रिजर्व के लिए दोस्तों वो आपका 20 साल मिनिमम होना चाहिए और 28 साल मैक्सिमम होना चाहिए। और कैटेगरी वाइज दोस्तों एज का रिलैक्सेशन मिलता है भारत सरकार जो देती है, जैसे एस टी एस सी के लिए 5 साल, ओ बी सी के लिए 3 साल, पी डब्ल्यू डी के लिए 10 साल, और उसके बाद एक्स सर्विसमैन के लिए आप प्लस 3 साल और 8 साल डिसेबल के लिए। और उसके बाद दोस्तों डाइवोर्स के लिए 9 साल। उसके बाद दोस्तों जो उन्नीस सौ चौरासी में दंगों के पीड़ित हुए थे उनके लिए 5 साल। उसके बाद रेगुलर यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री जो आपको पता है तो उसके लिए 5 साल यहाँ रिलैक्सेशन मिलेगा। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। अब आते हैं दोस्तों स्कीम ऑफ एग्जाम, यानी एग्जाम आपका कैसे होगा। जो पुराने स्टूडेंट हैं उनको ऑलरेडी पता होगा, जो नए हैं वो कृपया इसे ध्यान से देखें। सो फ्रेंड्स सबसे पहले आप बात करते हैं दोस्तों इंग्लिश की। तो इंग्लिश में टोटल आपका 30 क्वेश्चन आएंगे, 30 मार्क के, इसके लिए आपको 20 मिनट का समय मिलेगा। उसके बाद दोस्तों न्यूमेरिकल एबिलिटी में 35 क्वेश्चन देंगे, 35 मार्क के, 20 मिनट का समय मिलेगा। और रीजनिंग में दोस्तों 35 क्वेश्चन देंगे, 35 मार्क के, और इसके लिए भी दोस्तों आपको 20 मिनट का समय ही मिलेगा। और दोस्तों यहाँ देख सकते हो क्लियरली लिख दिया गया separately time allocated. So friends प्रत्येक सेक्शन के लिए दोस्तों आपको 20-20 मिनट ही समय मिलेगा। टोटल 1 घंटे का समय आपके पास रहेगा। उस दौरान आपको सारा क्वेश्चन सॉल्व कर लेना जितना आपको आता है। और दोस्तों इसमें निगेटिव मार्किंग भी आप तो याद रखिएगा, वन बाई फोर आपका निगेटिव मार्किंग है, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं मेंस एग्जाम की। तो जीए या जीके आपका 50 क्वेश्चन देंगे, 50 मार्क के, 35 मिनट मिलेंगे। उसके बाद बात करते हैं इंग्लिश के, तो इंग्लिश में 40 नंबर क्वेश्चन रहेंगे, 40 मार्क के, 35 मिनट मिलेंगे। उसके बाद reasoning ability and computer aptitude के लिए 50 क्वेश्चन रहेंगे, 60 मार्क के, और यह 45 मिनट मिलेंगे। उसके बाद दोस्तों सबसे लास्ट में आते हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन 50 रहेंगे, 50 मार्क के, और सेपरेटली इसको टाइम मिलेगा तो वो 45 मिनट है। टोटल दोस्तों 160 मिनट समय आपको यहाँ मिलेगा ये। और दोस्तों यहाँ पर भी सेपरेटली टाइम एलोकेट किए गए, यानी दोस्तों एक सेक्शन जैसे ही आपका खत्म होगा अगला सेशन ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगा। तो इसका ध्यान रखिएगा, जो नए स्टूडेंट है उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों यहाँ जो सीक्वेंस मेंशन किया गया है ये जरूरी नहीं कि इसी क्रम में आए, हो सकता है दोस्तों पहले आपका मैथ्स आ जाए या पहले इंग्लिश आ जाए, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। अब आगे दोस्तों बात करते हैं एग्जाम फी की। सो फ्रेंड्स यहाँ देखिए एक सौ पचहत्तर रुपये लगेगा। तो S C, S T, P W D, ex serviceman के लिए टोटल आपको एक सौ पचहत्तर रुपये लगेगा। और इसके अलावा जितने कैटेगरी है, जैसे आपका ओबीसी हो गया, ईडब्ल्यूएस हो गया और उसके बाद अनरिजर्व हो गया, तो उनके लिए दोस्तों साढ़े आठ सौ रुपये अदा करने होंगे एज ए एग्जाम फी। अब दोस्तों आते हैं वैकेंसी टेबल में। तो सबसे पहले आता है अंडमान निकोबार। तो फ्रेंड यहाँ देख सकते हो बहुत सारे बैंक में आपका नॉट रिपोर्टेड है और बहुत सारे बैंक में आपका जीरो जीरो वैकेंसी है। अब दोस्तों नेक्स्ट आता है आपका आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश में दोस्तों अच्छी खासी वैकेंसी है, टोटल यहाँ दस वैकेंसी है और कैटेगरी वाइज दोस्तों आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हो यहाँ पर। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों अरुणाचल प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश में देख सकते हो टोटल आपका वैकेंसी एक ही है मात्र, और उसके बाद कैटेगरी वाइज यहाँ देख सकते हो दोस्तों। नेक्स्ट आता है दोस्तों आपका आसाम। तो आसाम में देख सकते हो टोटल यहाँ सोलह वैकेंसी है और ये रहा कैटेगरी वाइज आपका वैकेंसी। और उसके बाद बातें हैं बिहार में। तो बिहार में दोस्तों तो टोटल आपका छिहत्तर वैकेंसी है और कैटेगरी वाइज आप देख सकते हो अपना पर, और कैटेगरी वाइज दोस्तों आप अपना वैकेंसी यहाँ देख सकते हो वीडियो को पॉज करके। नेक्स्ट आता है दोस्तों चंडीगढ़। तो चंडीगढ़ में दोस्तों टोटल वैकेंसी आप देख सकते हो, टोटल यहाँ पर चार ही वैकेंसी है और उसके बाद ये रहा कैटेगरी वाइज। नेक्स्ट आता है दोस्तों आपका छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में देख सकते हो दोस्तों, तो छत्तीसगढ़ में दोस्तों आपका टोटल सात वैकेंसी है। नेक्स्ट आता है दोस्तों आपका दादरा नागर हवेली। तो यहाँ पर टोटल चार वैकेंसी है। बात करते हैं दिल्ली की। तो दिल्ली में दोस्तों यहाँ पर कुछ अच्छी खासी वैकेंसी है, टोटल आपका सड़सठ वैकेंसी है और कैटेगरी वाइज आप बैंक वाइज भी देख सकते हो कितनी वैकेंसी है यहाँ पर। नेक्स्ट आता है दोस्तों आपका गोवा। गोवा में टोटल आपका सत्रह वैकेंसी है और बैंक वाइज यहाँ देख सकते हो और उसके बाद कैटेगरी वाइज भी आप वीडियो को पॉज करके यहाँ पर देख सकते हो। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट आता है दोस्तों आपका गुजरात। तो गुजरात में दोस्तों नंबर ऑफ वैकेंसी थोड़ी अच्छी है, यहाँ एक सौ उन्नीस है और ये आपका कैटेगरी वाइज रहा और उसके बाद ये आपका बैंक वाइज रहा। नेक्स्ट आता है दोस्तों आपका हरियाणा। तो हरियाणा में दोस्तों देख सकते हो टोटल आपका पैंतीस वैकेंसी है, ये रहा बैंक वाइज और ये रहा आपका कैटेगरी वाइज। नेक्स्ट आता है दोस्तों आपका हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश में तो टोटल आपका चालीस वैकेंसी है और उसके बाद ये रहा कैटेगरी वाइज और ये रहा आपका बैंक वाइज वैकेंसी, इधर देख सकते हो। नेक्स्ट आता है दोस्तों आपका जम्मू एंड कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर दोस्तों टोटल आपका पाँच वैकेंसी है और उसके बाद आते हैं दोस्तों झारखंड में। तो झारखंड में दोस्तों नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पर टोटल आपका पचपन वैकेंसी है। नेक्स्ट आता है दोस्तों आपका कर्नाटका। तो कर्नाटका में टोटल आपका उनतीस वैकेंसी है। और उसके बाद दोस्तों आते हैं केरला में। तो केरला में दोस्तों आप देख सकते हो टोटल आपका बत्तीस वैकेंसी है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, आगे आता है आपका एक नया जोन को इंट्रोड्यूस किया गया है लद्दाख। तो लद्दाख में दोस्तों फिलहाल तो अभी जीरो वैकेंसी है और बहुत सारे बैंक में नॉट रिपोर्टेड है, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। कभी क्या होता है दोस्तों नॉट रिपोर्टेड में भी वैकेंसीज बढ़ जाती है, लगभग हर एग्जाम में ऐसा होता है। और उसके बाद दोस्तों आता है लक्षद्वीप। तो लक्षद्वीप में दोस्तों टोटल आपका दो वैकेंसी है।
आप देख सकते हैं। और ये रहा बैंक वाइज, ये रहा कैटेगरी वाइज, आप अपना वैकेंसी देख सकते हो। नेक्स्ट था दोस्तों आपका मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश में टोटल आपका 75 वैकेंसी है। और उसके बाद ये रहा कैटेगरी वाइज और ये रहा आपका बैंक वाइज। नेक्स्ट आता है दोस्तों आपका महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र में दोस्तों नंबर ऑफ वैकेंसीज थोड़ी अच्छी है। यहाँ पे दोस्तों टोटल आपका वैकेंसी है 334 और ये रहा आपका बैंक वाइज कैटेगरी वाइज, आप देख सकते हो। मणिपुर की बात करते हैं दोस्तों, तो मणिपुर में दोस्तों आपका वैकेंसी टोटल आपका 2 है और उसके बाद मेघालय में वैकेंसी 1 है और उसके बाद मिजोरम में टोटल आपका 1 वैकेंसी है। और उसके बाद आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, तो आगे आता है आपका नागालैंड, तो नागालैंड में टोटल 5 वैकेंसी है। उड़ीसा में टोटल 43 वैकेंसी है, पौंडीचेरी में 3 वैकेंसी है, पंजाब में आपका 136 वैकेंसी है, राजस्थान में आपका 48 वैकेंसी है, सिक्किम में दोस्तों आपका 1 वैकेंसी है, तमिलनाडु में 77 वैकेंसी है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, तो आगे आता है आपका तेलंगाना। तेलंगाना में दोस्तों आपका 20 वैकेंसी है, त्रिपुरा में 11, उत्तर प्रदेश में आपका 136, उत्तराखंड में 18 और सबसे लास्ट आते हैं दोस्तों वेस्ट बंगाल, तो वेस्ट बंगाल में टोटल आपका 125 वैकेंसी है। ये रहा बैंक वाइज, आप देख सकते हो किस बैंक में कितना सीट है और उसके बाद आप कैटेगरी वाइज भी इधर से देख सकते हो। सो फ्रेंड्स, ये रहा कंप्लीट नोटिफिकेशन 2020 का IBPS Clerk के लिए। और इसके बाद दोस्तों आप डिमांड करोगे तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं IBPS Clerk प्री का कट ऑफ भी ला दूंगा आप लोगों के लिए कैटेगरी वाइज। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।